नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube platform GS by NIRAJ sir में। आज हम लोग यूपी बी.एड जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाला है उसकी लास्ट डेट क्या है, बढ़ाई गई है कि नहीं बढ़ाई गई है, इसके बारे में भी सूचना देंगे और कितने फॉर्म लगभग आज के डेट तक अप्लाई हो चुके हैं इसके बारे में सूचित करेंगे। जी तो बने रहिए हमारे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखते हैं तो यूपी बी.एड जो इस बार एंट्रेंस एग्ज़ाम था जी, उसका टेंडर किसे मिला था? तो मिला था एमजीपी रुहेलखंड यूनिवर्सिटी। जी, महात्मा ज्योतिबा बाई फूले रुहेलखंड यूनिवर्सिटी इस बार एंट्रेंस एग्ज़ाम करा रही है जो कि बरेली में है। जी तो वो इस समय एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी में लगी हुई है, सबको पता है। जो इसका अप्लाई स्टार्ट हुआ था जी, फॉर्म स्टार्टिंग डेट थी वो 11 फरवरी 2019 थी जी, और लास्ट डेट अब बढ़ा के एक दिन बढ़ाया गया है, 14/3/2019 को इसका लास्ट डेट हो गया है। फॉर्म फिल करने का अंतिम डेट है 14/3/2019 जी। और जो पेमेंट डेट है, पेमेंट डेट भी अब बढ़ा दी गई है। ध्यान रखें, जिन लोगों ने अभी फॉर्म नहीं अप्लाई किया है वो लोग फॉर्म जल्द से जल्द अप्लाई करें, क्योंकि 14 आज ही लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने की। और जो लास्ट डेट है पेमेंट की, जो पेमेंट कटाने की लास्ट डेट है वो 16/3/2019 है जी। तो 16/3/2019 तक वो अपना पेमेंट करा सकते हैं जो आज रजिस्ट्रेशन कर ले रहे हैं जी। जर्नल का और ओबीसी का जो पेमेंट है, जो फीस है, वो है 1500 रुपये। ध्यान रखें, अगली बार इससे पहले वाले एग्ज़ाम में, इससे पहले से पहले वाले एग्ज़ाम में एक हज़ार रुपये फ़ीस थी, उसके बाद 50% इंक्रीज किया गया था। अगले साल 1500 थी, इस बार भी 1500 रुपये फ़ीस रखी गई है। तो ये है कि जो यूपी बी.एड इस समय विश्वविद्यालय करा रहे हैं, ये अपना खाता भरने में लगे हुए हैं जी। और जो एस सी एस टी हैं उनका भी फीस सात सौ साढ़े सात सौ रुपये रखा गया है। और अदर स्टेट के लिए, मान लो कोई दूसरे स्टेट से, पंजाब से है, हरियाणा से है या बिहार से है और यूपी से बीएड करना चाहता है, तो उसके लिए भी फीस सामान्य ओबीसी के लिए बराबर सीट है जितनी उतनी ही रखी जाएगी, क्योंकि इसमें आरक्षण का प्रावधान इसी तरह से होता है कि जो जर्नल कैटेगरी के हैं, सामान्य कैटेगरी के हैं, उन्हें अनरिजर्व वाले बेस में रखा जाता है अदर स्टेट वालों को जी। तो उनका भी फीस पंद्रह सौ रुपये है। तो ध्यान रखें, आज लास्ट डेट है फॉर्म भरने का, रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट आज है चौदह तीन दो हज़ार उन्नीस जी। और जो पेमेंट कटाने की लास्ट डेट है वो है सोलह तीन दो हज़ार उन्नीस, ध्यान रखें। और इसके बाद सचिव ने आदेश भी दे दिया है कि अब कोई डेट बढ़ाई नहीं जाएगी। और बात करें अगर पेपर की, तो पेपर इसमें एग्जाम डेट साफ साफ शो कर रहा है ग्यारह चार दो हज़ार उन्नीस को पेपर होना है। और जो रिजल्ट होगा, परीक्षा होने के बाद जो रिजल्ट होगी वो 10 से 15 मई के बीच स्टार्ट हो जाएगी और उसी के बीच रिजल्ट आने की संभावना है। और जो काउंसलिंग है, पेपर के बाद काउंसलिंग होगा वो जून 2019 में संपन्न हो जाएगा, क्योंकि ये जुलाई से सत्र चलने वाला है।
ठीक, जुलाई से सत्र चलने वाला है। इसमें एज लिमिटेशन की कई लोगों ने बात की थी, तो एज लिमिट इसकी मिनिमम एज लिमिट पंद्रह साल है और मैक्सिमम की कोई भी एज लिमिट नहीं रखी गई है। ठीक, अगर बैचलर डिग्री की बात करें या मास्टर डिग्री, तो अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री के साथ पचास परसेंट होना चाहिए। अगर इंजीनियरिंग के कैंडिडेट हैं, मान लो कोई बीटेक किया है या एमटेक कंप्लीट किए हैं, तो उनके लिए पचपन परसेंट मार्क की आवश्यकता है। ठीक, तो कई लोगों की ये परेशानियां थीं, लास्ट डेट बढ़ा है नहीं बढ़ा है, तो हाँ बढ़ गया है, अब सोलह तारीख हो गया है। फॉर्म फिल करने सॉरी फॉर्म फिल करने का चौदह तारीख है, जबकि फ़ी पेमेंट के लिए सोलह तारीख लास्ट डेट हो गई है, ध्यान रखें। अगर बात करें आज अमर उजाला की, तो अमर उजाला में आज साफ निर्देश दिया गया है, यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा आवेदन का आज आखिरी मौका। जी, अमर उजाला ने साफ साफ मौका दिखाया है। बरेली इस बार पेपर करा रही है। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए इस बार रिकॉर्ड पाँच दशमलव पाँच पाँच लाख आवेदन हो चुके हैं। यह संख्या पिछले साल से करीब दो गुनी है। जी सोच लें, 5.55 लाख आवेदन इस समय हो चुके हैं और अगली बार जो हुआ था वो 2.34 लाख आवेदन थे, जिसे लखनऊ यूनिवर्सिटी ने एग्ज़ाम करवाया था। इस बार ये बरेली को मिला है, जी रुहेलखंड यूनिवर्सिटी बरेली को मिला है और इसमें पाँच दशमलव पाँच पाँच लाख आवेदन हो चुके हैं। आवेदन का आंकड़ा पिछले एक सप्ताह में बहुत तेज़ी से बढ़ा है। गुरुवार को आवेदन की आखरा सॉरी गुरुवार को आवेदन का आखिरी मौका है। माना जा रहा है कि आंकड़ा लगभग छः लाख से ऊपर भी जा सकता है। मान लो अगर छः ही लाख जाता है और पंद्रह सौ रुपये इसका लगभग एक कैंडिडेट का फीस है, तो पंद्रह छक्का नब्बे, लगभग नब्बे लाख रुपए से एबव इनका, जी नब्बे लाख का एक करोड़, जी नब्बे करोड़ से एबव इनका लगभग अर्निंग हो जाएगी। उसके बाद बताया जा रहा है बीएड प्रवेश परीक्षा फॉर्म भरने की प्रक्रिया काफ़ी धीमी थी। माना जा रहा था कि इस बार लगभग दो लाख आवेदन ही हो पाएंगे। पिछले दो सप्ताह में आवेदन का ग्राफ अचानक तेज़ी से बढ़ा है। बुधवार तक आंकड़ा 5.5 लाख पहुंचा और करीब 5 लाख ने फीस जमा भी कर दी है। तो 5 लाख प्लस लोगों ने फीस जमा कर दी है। ध्यान रखें, इन्हें तो अब पेपर देना ही देना है। तो 5 लाख प्लस लोगों ने फीस जमा कर दी है और जो है बताया जा रहा है बुधवार तक आंकड़ा 5.5 लाख पहुंचा और करीब 5 लाख लोगों ने फीस जमा कर दी है। फीस जमा करने का आखिरी मौका 16 मार्च है। अभ्यर्थी गुरुवार तक फॉर्म भर सकते हैं, यानी आज डेट तक फॉर्म भर सकते हैं। स्टेट कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर, ये स्टेट के कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर हैं B R B R Kukreti, B R Kukreti साहब से बात हुई थी तो इन्होंने बताया था पिछले साल 1.90 लाख सीटों पर करीब एक दशमलव नब्बे लाख सीटों पर करीब दो दशमलव चौंतीस लाख आवेदन हुए थे। एक दशमलव नब्बे लाख सीटें अगली बार थी जब लखनऊ यूनिवर्सिटी ने पेपर कराया था और तब फार्म पड़ा था दो दशमलव तीन चार लाख, दो लाख चौंतीस हज़ार के करीब आवेदन हुए थे। इस बार रिकॉर्ड आवेदन हुए हैं। जी, काफ़ी साल पहले विश्वविद्यालय की मेज़बानी में फीस भरवाने का मौका था।
जब पाँच लाख आवेदन हुए थे उसके बाद इतने आवेदन नहीं हुए। उन्होंने बताया कि अभ्यर्थी गुरुवार को हर हाल में फॉर्म भर लें, इसके बाद कोई तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी। जैसा मैंने पहले बताया था कि अब कोई तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी, उसके बारे में साफ साफ इन्होंने निर्देश दे दिया है। ये प्रोफेसर हैं जी। फार्म विश्वविद्यालय का भरा विश्वविद्यालय का खजाना, इन लोगों ने थोड़ा ये ट्विस्टेड पॉइंट रखा है कि बीएड की मेज़बानी मिलने से पहले विश्वविद्यालय के अच्छा खासा मुनाफा हुआ है। बुधवार रात करीब तिरसठ करोड़ रुपए की फीस जमा हो चुकी है। इससे पहले मैंने बताया था कि लगभग अगर छः लाख फॉर्म पड़ जाता है तो नब्बे करोड़ रुपए की अर्निंग हो जाएगी लगभग लगभग, और तिरसठ करोड़ की अर्निंग इनकी हो चुकी है बुधवार तक। आज जो होगा उस पर इंक्रीज होगा। फीस जमा हुई है। गुरुवार तक यह आंकड़ा पचहत्तर करोड़ तक पहुंच सकता है। विश्वविद्यालय ने पिछले कुछ समय में वित्तीय संकट खड़ा हुआ था। एक बार वेतन देने के लिए एफडी भी तोड़नी पड़ी थी। ये एमसी कुरैशी जी का साफ साफ का निर्देश है जी, उन्होंने बताया था कुकरैती जी। तो बताया जा रहा है कि फॉर्म भरने का लास्ट डेट चौदह तीन दो हज़ार उन्नीस है और जो फीस सबमिट करने का लास्ट डेट है वो है सोलह तीन दो हज़ार उन्नीस जी। तो ध्यान रखें, आज ही लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन करने का। रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, अगर फॉर्म सबमिट कर लेते हैं तो उनका पेमेंट सोलह तक हो सकता है। उसके बाद कोई डेट बढ़ाई जाने की सूचना नहीं दी गई है। ध्यान रखें, जिन लोगों ने अभी आवेदन नहीं किया है वो लोग कृपया करके आवेदन कर लें जिन्हें बीएड करना है जी। और अगर बात करें बीएड की तैयारी की तो उसके लिए भी हमने स्पेशल सीरीज चला रखी है। उन लोगों के लिए हिंदी, GS, GS के इसमें सौ क्वेश्चन आने हैं, पचास क्वेश्चन फर्स्ट पेपर में, पचास क्वेश्चन सेकंड पेपर में, चाहे वो कला वर्ग हो चाहे वो विज्ञान वर्ग हो, दोनों में बराबर क्वेश्चन आने हैं। हिंदी से पचास क्वेश्चन फिक्स आने हैं, तो ध्यान रखें, उनका रिवीजन आप कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं अगर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आने पर फ्रेंड्स में जरूर शेयर करें। धन्यवाद।